आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। आज वीडियो थोड़ा सा लेट आ रहा है क्योंकि इंटरनेट का इशू था, इंटरनेट नहीं आ रहा था। अभी जस्ट इंटरनेट आया है तो मैं यहाँ पे वीडियो बना के डालने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे अगर निफ्टी की करंटली सिचुएशन देखें तो अराउंड 15,880 पे ट्रेड कर रहा है और बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है 34,100 के करीब पे। अब यहाँ पे हमें अंडरस्टैंड करना है कि मार्केट कैसा मूव दे सकता है, तो उससे पहले हम देखेंगे सबसे पहले ऑप्शन चेन डाटा को। ऑप्शन चेन डाटा को अगर आप देखोगे तो 15,800 की कॉल पे 50 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, पुट पे करीब 81 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। 15,900 की बात करें तो कॉल साइड पे 84 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है और पुट साइड पे करीब 35 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। 16,000 की बात करें तो ऑलमोस्ट 1 करोड़ का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे और पुट साइड पे करीब 18 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। अब क्लियरली एक चीज़ समझ लीजिए कि अगर हम 15,925 के ऊपर निकलें तो फिर आपको इंट्राडे में 16,000 दोबारा से निफ्टी दिखा सकता है, ये चीज़ समझ लीजिए, क्योंकि कल हम ऑलरेडी पॉजिटिव कामकाज कर रहे थे बट ग्लोबल मार्केट की वजह से हम नीचे आए थे और आज हमारे लिए काफ़ी चीज़ें इंप्रूव हो गई हैं। कल यहाँ पे एफ आई एस की बाइंग थी, क्रूड ऑयल नीचे आया और ग्लोबल मार्केट गिरे भी नहीं है, तो उसका फ़ायदा हमें आज के मार्केट में मिल सकता है। तो 15,930 के ऊपर अगर निफ्टी सस्टेन करता है तो आप एक बार यहाँ पे बाय करके काम कर सकते हो, ठीक है। अगर हम चार्ट पे भी अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें तो देखो चार्ट पे इसने जो हाई बनाया था अभी 15,904 का बनाया था। अगर ये चार्ट के ऊपर सस्टेन करता है तो जाहिर सी बात है ये एक वन वे सेलिंग थी, तो अराउंड निफ्टी ईजिली 15,985 तक जा सकता है, ठीक है ना। 15,985 क्या इवन ये हो सकता है 16,024 तक भी चला जाए, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। शॉर्ट की सलाह मेरी यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि आज हमारे जो पैरामीटर्स हैं वो थोड़े से और ज़्यादा इंप्रूव हुए हैं, तो शॉर्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं है, नीचे इसको कंटिन्यूसली सपोर्ट मिलता रहेगा, तो उस पर आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर ये ऊपर निकलता है 15,910 15 के ऊपर टिकता है तो आप एक बार बाय करके काम कर सकते हो, यानी हाई के ऊपर अगर ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है तो आप एक बार बाय करके काम कर सकते हो, ठीक है। इतना आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो बैंक निफ्टी के लिए एक अच्छा है, 34,000 के ऊपर टिका हुआ है। अगर ये भी अगर आज के हाई के ऊपर टिक जाता है और इसके ऊपर ही कामकाज करने लगता है तो आप इसको भी बाय करके काम कर सकते हो। ऊपर जो टारगेट है वो अराउंड आपका 34,360 और 34,400 का दोबारा से ओपन हो जाएगा, ठीक है। इतना आपको यहाँ पे क्लियरली समझ में आ गया होगा। अगर ग्लोबल मार्केट की बात करें, करंटली देखते हैं डाउ फ्यूचर कैसा कामकाज कर रहा है, करीब फ्लैट कामकाज कर रहा है, कोई यहाँ पे ऐसा कोई नेगेटिविटी नहीं है यहाँ पे। और यूरोपियन मार्केट थोड़े से बाउंस कर सकते हैं आज के ट्रेडिंग सेशन में, तो सेकंड हाफ में आपको एक ट्रेंडिंग मार्केट मिल सकता है ऊपर की साइड का, तो उस पर आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। यानी आपको बाय साइड पे ही काम करना है, सेल साइड पे काम नहीं करना है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।